स्वागत है आपका Today Current Affairs में शुरू करते हैं आज का प्रश्ण भारत की नई एरलाइन कौन सी है जिसे विमानन मंत्राले से मंजूरी मिली है यह उत्तर प्रदेश की पहली अनुसूचित एरलाइन शेडिूल्ड एरलाइन है यह एरलाइन लकनव और नौइडा को अपने हब के रूप में स्थापित कर भारत के प्रमुक शहरों को जोगने की योजना बना रही है शंक एर से क्षित्रिय कनेक्टिविटी में सुधार की उम्मीद है अगला प्राशन भारत ने हाल ही में किस देश में दो नए वालिज्य दूतावास खोलने की घोशना की है इन शहरों में भारतिय अमेरिकी समुदाय की जनसंख्या वृद्धी को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है अगला प्राश नगर वन योजना किस मंत्राले द्वारा शुरू की गई है ए पर्यावरंग वन एवं जलवायू परिवर्तन मंत्राले बी आवास और शहरी मामलों का मंत्राले सी ग्रामी विकास मंत्राले दी कपडा मंत्राले आंसर ए पर्यावरंग वन एवं जलवायू परिवर्तन मंत्राले एक्स्प्लिनेशन शहरी इलाके में हर्याली बढ़ाने के उदेशिस से पर्यावरंग वन एवं जलवायू परिवर्तन मंत्राले द्वारा शुरू की गई नगर वन योजना एनवी वाई ने हाल ही में सो नगर वन का सौ दिन का लक्ष्य हासल किया योजना में नागरिकों की भागीदारी से शहरी इलाके में वनों को बढ़ावा देने के लिए प्रती हेक्टेय चार लाख रुप्य की पेशकश की गई अगला प्राश किस एएपोर्ट का नाम जगद गुरू संथ तुकाराम महाराज के नाम पर रखा गया है ए लखनव एपोर्ट बी पुने एपोर्ट सी पटना एपोर्ट बी मुंबई एपोर्ट आंसर बी पुने एपोर्ट Explanation महराष्ट्रा सरकार में पुने हवाई अड़े का नाम जगत गुरू संथ तुकाराम महराज पुने अंतरराष्ट्रिय हवाई अड़ा रखने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी संथ तुकाराम महराज सत्रवी सदी के मराठी कवी और हिंदू संथे जिन्हें महराष्ट्रा में तुका तुकोबार्या तुकोबा के नाम से जाना जाता है अगला प्राशी साल दो हजार पच्चीस में आइफा अवार्ड्स का आयोजन कहां किया जाएगा ए वारानसी, बी शिमला, सी मुंबई, डी जैपो, आंसर, डी जैपो, एक्स्प्लिनेशन, हिंदी सिनेमा के सबसे बढ़े अवार्ड में से एक इंटरनेशनल इंडियन फिल्म अकेडमी आयाएफा का आयोजन अगले साल राजस्थान की राजधानी जैपुर में होगा उपमो के मंत्री दिया कुमारी की मौजूर्दगी में राजस्थान पर्यटन विभाग और आयफा के बीच समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये गए